उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की एडिशनल एसपी श्वेता श्रीवास्तव के बेटे के सड़क हादसे में मौत हो गई। हादसा मंगलवार यानी कि इक्कीस नवंबर की सुबह हुआ, जब एडिशनल एसपी के बेटे स्केटिंग करने के बाद घर लौट रहा था। लौटते समय जनेश्वर मिश्र पार्क के सामने तेज रफ्तार कार ने उसको टक्कर मार दी। मौके पर मौजूद लोग तुरंत बच्चे को अस्पताल लेकर गए, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। हादसे के बाद कार चालक मौके से फिलहाल फरार हो गया। दावों की माने तो दस साल का नैमिष एडिशनल एसपी श्वेता श्रीवास्तव का इकलौता बेटा था। इक्कीस नवंबर की सुबह वो घर से अपने कोच के साथ स्केटिंग सीखने के लिए निकला था। लौटते समय एक सफेद रंग की कार ने उसे जनेश्वर मिश्र पार्क के सामने टक्कर मार दी। घायल हालत में नैमिष को नजदीकी अस्पताल में ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना के बारे में खबर मिलते ही पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे और कार चालक की तलाश शुरू कर दी, जो गोमती नगर विस्तार के जनेश्वर मिश्र पार्क के पास नैमिष श्रीवास्तव को टक्कर मारने के बाद मौके से फरार हो गई थी। वहीं नैमिष की मौत की खबर जैसे ही घर पहुंची, वहां कोहराम मच गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं हादसे की तहरीर मिलते ही पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। पुलिस की टीमें मामले में आरोपी की तलाश में जुट गई हैं और महज आठ घंटे के अंदर सी सी टी वी फुटेज खंगालने के बाद पुलिस ने एक एक्स you we seven hundred की पहचान की और दो आरोपी, जिनका नाम सार्थक सिंह और देवश्री वर्मा है।
ये दुर्घटना है सर।
हाँ, ये जी ट्वेंटी रोड पे ये सुबह सुबह वॉक करते समय हुई है और हम लोग वहाँ जो सी सी टी वी वगैरह है उसके हिसाब से जो जिस गाड़ी के द्वारा धक्का लगा है उसको ट्रैक कर रहे हैं। और एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, हमारे छोटा बच्चा था। सभी वरिष्ठ अधिकारी ने मौका का मुआयना किया है और यहाँ के एस पी और सभी लोग यहाँ पर हैं और हम लोग जल्द ही जो है उस गाड़ी को ट्रैक करेंगे।
सर, बच्चों की सुरक्षा को लेकर कुछ कहेंगे सर कि लोगों को ध्यान देने की आवश्यकता है?
अभी तो सारी परिस्थितियाँ देखनी होंगी कि किस तरह से घटना हुई, किसकी गलती थी।
बता दें कि एडिशनल एसपी श्वेता श्रीवास्तव पहले लखनऊ में सी ओ गोमती नगर के पद पर तैनात रही थी। वर्तमान में वे एडिशनल एसपी होकर एस I T में तैनात हैं। उनके बेटे की मौत की खबर के साथ ही अधिकारियों में भी अब शोक की लहर है। लोग घर पहुंचकर उन्हें सांत्वना दे रहे हैं। लखनऊ से संतोष शर्मा की रिपोर्ट, UP Tak।